पिछले क्लास में आप वेपर प्रेशर पढ़े थे। वेपर प्रेशर नहीं, boiling point. स्टार लगाइए, हेडिंग डालिए तो। लिखेंगे फैक्टर अफेक्टिंग boiling point. अरे मुंह बंद करो, पागल उगल हो गया क्या तुम लोग? Factor affecting boiling point, boiling point को कौन कौन चीज़ प्रभावित करता है, हम इन चीज़ों को देखेंगे आज। इसमें सबसे पहला जो इफेक्ट है वो लिखेंगे, लिखिए इफेक्ट ऑफ एक्सटर्नल प्रेशर। क्या कर रही है रे? बारी बारी से समझाना पड़ेगा कि एक बार लड़का को एक बार लड़की को कि चुप हो जाओ। इफेक्ट ऑफ एक्सटर्नल प्रेशर, जो बात अभी आप लिखे हैं हेडिंग में, इसको थोड़ा पहले प्रैक्टिकली समझिए, फिर आप यहाँ समझ जाओगे। जैसे मान लीजिए है एक बर्तन है, ओपन बर्तन है, इसमें हम पानी भर लेते हैं और इस पानी को हम बॉईल करना चाहते हैं, और इसको बॉईल हम तीन डिफरेंट प्लेस पर करेंगे और तीनों डिफरेंट प्लेस पर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा वो डिफरेंट होगा। जैसे यदि हम एक बार नॉर्मल अर्थ सरफेस पर इसको बॉईल करें जहाँ का एक्सटर्नल प्रेशर यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर वन एटीएम होता है। नॉर्मल अर्थ सरफेस मतलब जहाँ हम लोग रह रहे हैं, नॉर्मल अर्थ सरफेस, तो इसके ऊपर कितना का प्रेशर लग रहा होगा? एक्सटर्नल प्रेशर वन एटीएम। तो अभी ये वन एटीएम है, तो हम एक बार इसको वन एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर पर बॉईल करने का प्रयास कर रहे हैं। दूसरी बार इसी पानी को मान लीजिए किसी पहाड़ पर, ऊंचे पहाड़ पर लेके चले जाइए, काफ़ी ऊंचाई पर लेके चले जाइए। आप जैसे जैसे नॉर्मल अर्थ सरफेस से ऊंचा होते जाइएगा वैसे वैसे प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर घटता चला जाता है। तो हो सकता है कि थोड़ा ऊपर जाके आपको 0.5 एटीएम प्रेशर मिल जाए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एक बार हम वहाँ पर इस पानी को खौलाने का काम करेंगे, बॉईल करने का काम करेंगे, जहाँ पर एक्सटर्नल प्रेशर कितना है, 0.5 एटीएम। और एक बार आप नॉर्मल अर्थ सरफेस से नीचे, मतलब ऐसा समझिए कि गड्ढा करके हम नीचे जा रहे हैं, तो नीचे जाना शुरू कीजिए। जैसे जैसे आप नॉर्मल अर्थ सरफेस के नीचे जाएंगे वैसे वैसे प्रेशर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा वो बढ़ेगा। तो वैसी स्थिति में मान लीजिए कि 1.5 एटीएम है एक्सटर्नल प्रेशर, तो तीन डिफरेंट एक्सटर्नल प्रेशर पर हम काम कर रहे हैं। एक बार नॉर्मल अर्थ सरफेस पर जहाँ पर प्रेशर 1 एटीएम होता है, एक बार अर्थ सरफेस से नीचे जहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होता है वो मान लीजिए 1.5 एटीएम है। जितना ज़्यादा नीचे जाएंगे प्रेशर उतना ज़्यादा बढ़ता जाएगा। हम एक वैल्यू ले लिए 1.5 एटीएम। और एक बार आप नॉर्मल अर्थ सरफेस से ऊपर जाकर काम कीजिए जहाँ पर एक्सटर्नल प्रेशर 0.5 एटीएम है। तीन डिफरेंट जगह पर हम काम करते हैं। अब ज़रा सोचिए कि पानी वही सेम सेम बर्तन है, सेम पानी है, जगह बदला है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बदला है। मान लीजिए यहाँ पर 1 एटीएम का प्रेशर लग रहा है, यहाँ पर 0.5 एटीएम का प्रेशर लग रहा है, और यहाँ मान लीजिए 1.5 एटीएम का प्रेशर लग रहा है। बताओ तो कहाँ पर पानी जल्दी उबल जाएगा, कहाँ पर जल्दी बॉईल हो जाएगा? जब एक्सटर्नल प्रेशर 0.5 एटीएम हो तब। बात बहुत सिंपल सी है कि ऊपर का प्रेशर 0.5 है जो कि एक से कम है, इसको हम गर्म करेंगे तो इसको कम ही ना प्रेशर, वेपर प्रेशर को उसको ओवरटेक करने में कम ही ना टेम्परेचर चाहिए, तो कम पर ही ये बॉईल हो जाएगा। यही चीज़ यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर लेके बॉईल होगा, यही चीज़ यहाँ पर सबसे ज़्यादा टेम्परेचर लेके बॉईल होगा। मैं यदि इस तीनों की, इस तीनों कंडीशन की बात करूँ तो ऐसी स्थिति में वाटर का जो boiling point हम लोग रट लिए हैं कि ये 100 डिग्री सेल्सियस होता है, ये पूर्ण रूप से सही नहीं है, ये इसी बात से समझा जा सकता है। वाटर का boiling point normal earth surface पर 100 डिग्री सेल्सियस होता है, इसका मतलब normal boiling point of water is 100 degree C, boiling point of boiling point of water is 100 degree C. ये पूरा का पूरा लाइन सही, पूर्ण रूप से सही नहीं है। तो इन इन्हीं सब बातों को अब थोड़ा हम ग्राफिकली देखेंगे। हेडिंग हो गया है ना, इसका ग्राफ देखिए, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस, इस पर हम लोग टेम्परेचर को रखते हैं और इधर हम लोग रखते हैं वेपर प्रेशर या प्रेशर को। अब तीन डिफरेंट प्लेस की हम बात कर रहे हैं, तीन डिफरेंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात हम कर रहे हैं, तो हम पहले तीन डिफरेंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेते हैं। मान लो ये हम ले लिए 0.5 एटीएम, जब हम अर्थ सरफेस से ऊपर उठे थे तब। यहाँ पर मान लो 1 एटीएम, ये कहाँ का सर, ये कहाँ का सरफेस है? नॉर्मल अर्थ सरफेस है। और जब हम अर्थ सरफेस के नीचे जाते हैं रोड की तरफ तो ये वन पॉइंट फाइव एटीएम हम ये हम अपने अच्छा ये तीनों लाइन पैरेलल क्यों जा रहा है ये तो आपको समझ में आ रहा है। आप किसी भी सरफेस पर या किसी भी प्लेस पर पानी को गर्म करेंगे, टेम्परेचर पानी का बढ़ेगा ना, पूरा एटमॉस्फेयर का थोड़ी बढ़ेगा। पूरे एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर पर कोई असर नहीं पड़ेगा तो उसके प्रेशर भी पर भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसीलिए हमने आपको कल कहा था कि इसीलिए आपको एक चीज़ कल बताया गया था कि यदि आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को दिखा रहे हैं तो आप निश्चित रूप से टेम्परेचर वाले एक्सिस के पैरेलल दिखा दो, क्योंकि टेम्परेचर के बढ़ने से एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। याद है ऐसा? अब यदि आप वाटर को बॉईल करते हैं, वाटर का अपना कुछ ना कुछ वेपर प्रेशर होगा कि नहीं होगा? मान लीजिए वाटर का अपना वेपर प्रेशर ये रहा, अभी वेपर प्रेशर इतना है, अब हम इसको क्या करना शुरू कर किए, गर्म गर्म करना शुरू किए तो एक्सटर्नल प्रेशर सबसे पहले किसको ये टच करेगा, 0.5 एटीएम को, फिर टच किसको करेगा, 1 एटीएम को, और फिर किसको टच करेगा, 1.5 एटीएम को। इस बात को आप प्रैक्टिकली ग्राफ, ये ग्राफ से देख सकते हैं, ग्राफिकली देख सकते हैं। कैसे, देखिए तो आया ना, इस जगह को देखिए आप, यहाँ से नीचे गिराते हैं, बताइए एक टेम्परेचर मिला। पहले आप बताइए तो ये कौन सा टेम्परेचर, यह है इस लिक्विड का boiling टेम्परेचर जब एक्सटर्नल प्रेशर 0.5। यदि हम यहाँ से इसको नीचे गिरा दें, बताइए अब, यह भी है boiling टेम्परेचर, लेकिन ये boiling टेम्परेचर कब है, जब एक्सटर्नल प्रेशर 1 एटीएम। और एक बार फिर से इसको हम यहाँ से नीचे गिराते हैं और यह भी boiling टेम्परेचर है, boiling point, लेकिन वाटर, उस वाटर या ये जो boiling point है ये किस कंडीशन में, एट 1.5 एटमॉस्फेयर। बताइए क्या तीनों का वैल्यू बराबर है? इसका सबसे कम 0.5 एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर पर boiling point सबसे कम है और 1.5 एक्सटर्नल प्रेशर पर boiling point अधिक है। ये इस बात को स्पष्ट करता है कि जितना ज़्यादा एक्सटर्नल प्रेशर boiling point ज़्यादा होगा। It means boiling point liquid increases with pressure. Clear है? It means boiling point of one of the liquid is different at different atmosphere. कहा जा सकता है कि नहीं? एक ही लिक्विड का boiling point अलग अलग हो सकता है।
किस चीज़ के अलग होने से? एटमॉस्फेरिक प्रेशर या एक्सटर्नल प्रेशर के अलग होने से। तो यदि हम इसको मान लेते हैं, यदि हम इसको 80 डिग्री सी मान लें, इसको 100 डिग्री सी मान लेते हैं और इसको 120, बताइए इसमें कोई परेशानी? अब इसका जो स्टेटमेंट होगा दिखाएंगे, बाद में लिखा देंगे, अभी भी थे बात को, लेकिन अब इसी थ्योरी के आधार पर अब आगे का बात ये एक्स है, ये कटा हुआ है। अब देखो प्रेशर कुकर का, प्रेशर कुकर का जो निर्माण हुआ वो इसी थ्योरी पर निर्माण। देखिए कैसे निर्माण। कल आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पक जाता है, तो आपने कहा था कि प्रेशर के कारण खाना जल्दी, कल में प्रेशर के कारण जल्दी नहीं पकता है। हाँ, जब भी पकेगा तो टेम्परेचर के कारण पकेगा। हाँ, प्रेशर उसमें सहायक होता है, टेम्परेचर को बढ़ाने में प्रेशर सहायक होता है। अब आप इस बात को थोड़ा प्रैक्टिकली समझिए, बहुत बढ़िया समझ। जैसे मान लीजिए कोई आदमी एक खुला बर्तन में चावल पका रहा है, मान लीजिए इसमें पानी रख दिया और इसमें चावल का कुछ दाना या चावल का जो जो भी पर पड़ता है, चावल का अमाउंट ये डाल दिया। पानी गर्म हो रहा है, पानी गर्म हो रहा है तो देर के बाद ये बॉईल करेगा, बॉईल करेगा। मान लीजिए कि ये हंड्रेड डिग्री सी पर बॉईल किया, हंड्रेड डिग्री सी पर बॉईल होगा तो हंड्रेड डिग्री सी पर बॉईल होने के बाद क्या होगा कि इस चावल के दाना को लगातार हंड्रेड डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मिलता रहेगा के थ्रू, पानी, पानी के थ्रू, पानी में ही है ना ये, तो इसको लगातार टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सी सेल्सियस मिलता रहेगा। अब उस आदमी ने क्या किया, तो को थोड़ा तेज़ कर दिया। बताइए कि अब उसको हंड्रेड डिग्री सी मिलेगा या हंड्रेड डिग्री सी से ज़्यादा मिलेगा? हंड्रेड डिग्री सी ही मिलेगा, इसलिए क्योंकि ये बॉयल कर रहा है हंड्रेड डिग्री सी पर, इससे ज़्यादा इसकी क्षमता ही नहीं है इससे ज़्यादा इस हीट को एब्जॉर्ब करने का। इसलिए क्योंकि जो पानी का मॉलिक्यूल हंड्रेड डिग्री सेल्सियस को पकड़ा वो इस बर्तन से भाग गया, क्योंकि बर्तन खुला हुआ है। तो बॉयल करने का तो मतलब ये होता है कि वो गैस बन के उड़ गया। तो ऐसी स्थिति में आप यदि यहाँ पर थोड़ा सा लो तेज कर दीजिए, कम थोड़ा कम कर दीजिएगा तो हो सकता है टेम्परेचर कम पड़ जाए, फिर बॉयल होना बंद हो जाएगा। लेकिन आप इसको ज़्यादा कर दीजिए तो सब बात से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, इसलिए क्योंकि बॉयल, वाटर बॉयल हो रहा है। वाटर देखिए, boiling point of a liquid is maximum temperature at which temperature of a liquid can be measured. मतलब boiling point एक ऐसा मैक्सिमम टेम्परेचर है जहां तक आप किसी लिक्विड के टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं, उसके बाद आप उसका मेजरमेंट नहीं कर सकते, इसलिए मेजरमेंट उसका नहीं कर सकते। जब वो गैस बन के उड़ जाएगा तो कहाँ आप उसको ढूंढिएगा कि कहाँ गया बेटा तू।
पानी में रहेगा तब ना उसको, मतलब लिक्विड फेज, लिक्विड फेज में रहेगा तब ना आप थर्मामीटर डाले मेजर कर लीजिएगा। तो ऐसी स्थिति में चावल को छोड़ के वो भाग चुका है, और चावल को छोड़ के भाग चुका है तो फिर कहाँ से उसका मेजरमेंट हो? तो ऐसी स्थिति में ये हंड्रेड डिग्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से कभी नहीं बढ़ेगा, खाली ये हंड्रेड डिग्री बशर्ते कि ये हंड्रेड डिग्री सी पर बॉयल हो रहा हो तो। अब देखिए यहाँ पर लौ को तेज करने के बावजूद भी कुछ असर नहीं पड़ा है टेम्परेचर पर। हाँ, एक चीज होगा, रेट ऑफ वेपोराइजेशन बढ़ जाएगा, रेट ऑफ वेपोराइजेशन बढ़ जाएगा। मान लीजिए पहले 100 मॉलिक्यूल पर सेकेंड उड़ रहा था, अब हो सकता है, अब हो सकता है 200 मॉलिक्यूल पर सेकेंड उड़ जाए, 300 मॉलिक्यूल पर सेकेंड उड़ जाए, ऐसा हो सकता है। या एक और बात हो सकता है जो प्रैक्टिकली शायद आप कभी फील किए हो, पानी उड़ेगा तो इस चावल को फिर जगह नहीं मिलेगा तो वो पेंदी पर जाके बैठेगा। पेंदी पर जो, यदि ये पेंदी पर बैठ के पकना शुरू हो गया तब पकेगा नहीं, तब वो जलेगा। इसलिए क्योंकि इसके साथ डायरेक्ट जब संपर्क में आएगा ये बहुत तेज गर्म रहता है, तो डायरेक्ट उसको टेम्परेचर मिलेगा, वो जला देगा। देखते होंगे कभी कभी लड़की लोग तो खास करके चावल वल जला देती है तो नीचे में वो काला काला हो जाता है, तो चावल के जलने की वजह से होता है। तो वो हो सकता है, मतलब ज़्यादा लो कर देने से चावल जल्दी पक जाएगा, ऐसा कोई व्यवस्था ओपन बर्तन में नहीं है। अब इसी को देखिए क्या किया किया गया। अच्छा एक और बात बताइए, अभी इस पर कितना प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है? वन एटीएम, चूँकि बर्तन खुला हुआ है। अब लोगों ने क्या किया, इसको पैक कर दिया, कंप्लीटली पैक कर दिया, एक सीटी लगा के, जिसको प्रेशर कुकर कहते हैं। और थोड़ा आप लोग ध्यान से सुनिएगा इस थ्योरी को, आप लोग के लिए विशेष रूप से ये थ्योरी है कि लड़की लोग को दिमाग ऐसे भी कम होता है, काहे कम होता है हम बताएंगे थोड़ी देर के बाद। हंसने वाली बात नहीं है, और आप भी इसको थोड़ा ज़्यादा सीरियस मत ले लीजिए, मने मन गाली भी दे रही होगी। यह है सीटी। सुनो, बर्तन जैसे ही पैक हुआ अब ये, तो बर्तन के पैक होने से क्या हुआ वो उसको समझो आप। ये जो इसका सबसे पहले इस सरफेस का जो संपर्क था एक्सटर्नल प्रेशर से वो खत्म हुआ। अब इसके अंदर ये वाला गैस और यही प्रेशर इस पर लगा रहा है। जिस समय ये, जिस समय ये पैक हुआ होगा उस समय की मैं बात यदि करूं तो उस समय तो एक के टी एम होगा उसका प्रेशर। अब क्या हुआ कि जब हम इसमें नीचे से आग लगाए हुए हैं, गर्म कर रहे हैं इसको, तो काइनेटिक एनर्जी तो इसकी बढ़ रही है अंदर अंदर, तो यहाँ से मॉलिक्यूल वाटर का उड़ उड़ के कहाँ भाग रहा है, एटमॉस्फेयर में। और चूंकि बर्तन बंद है तो वो, वो जो वेपर है वो वेपर भाग नहीं रहा है, वो वेपर इसी में रह जा रहा है। तो जो पहले वन एटीएम प्रेशर था वो, और जो नया वेपर उसमें गया, मतलब जो नया गैस उसमें गया, चाहे वो वाटर का ही गैस हो, वाटर का ही वेपर हो, तो ये सब मिलके प्रेशर को दिया बढ़ा। जो एक एटीएम था हो सकता है कि चार एटीएम पाँच एटीएम पहुंच गया हो। अब इस पर जो प्रेशर लग रहा है कितना लग रहा है, मान लीजिए पाँच ए पहले कितना लग रहा था? एक ए पहले चावल कितना पर पक रहा था? वन एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर पर। अब आप पाँच एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर कर दिए क्योंकि बर्तन बंद है। बर्तन बंद है तो उतने टेम्परेचर पर ये पानी अब और हीट को एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया क्योंकि अब इसका boiling point सौ डिग्री से नहीं है। निश्चित है कि इसका boiling point 120, 130, 150, 200 जो भी होगा 100 से ज़्यादा होगा। काहे कि अभी तुरंत ना आप देखें कि एक्सटर्नल प्रेशर के बढ़ने से boiling point बढ़ता है। तो पहले जो चावल पक रहा था 100 डिग्री सी पर, अब वो पक रहा है कितना पर? 150 डिग्री सी पर, जबकि आप लोग को कुछ नहीं, जैसा था वैसा ही है। तो अब जो खाना पका वो 150 पर पका, तो डेफिनेटली यदि पहले एक घंटा में खाना पक रहा था तो अब 30-40 मिनट में पक जाएगा। तो प्रेशर कुकर के पीछे का यही रीजन होता है। अब यहाँ पर केयरफुल रहने के लिए जो बोले थे लड़के लोग, थोड़ा विशेष बात सुन लीजिए। क्या ये नहीं, बहुत ज़रूरी बात समझा रहे हैं। और कुछ लोग, आप लोग भी जो रेंट उंट पर रहते हैं, खाना खुद से बनाते हैं। जैसे यहाँ पर आठ बजे से सात बजे से क्लास रहता है आपका, सात से आठ, खाना वाना खा के यदि मान लो आते हैं, वैसे तो आप लोग इतने एक्टिव लोग में से तो नहीं है, लेकिन यदि ऐसा है या कभी भी खाना पकाते हैं, मान लो आते वक्त लेट हो रहा है, खाना खा के जाना है, इस फेरा में कभी भी सीटी पर कुछ लोग क्या करते हैं, सीटी को पकड़ लेते हैं, सीटी को रोक देता है, उसको लगता है कि प्रेशर के कारण खाना जल्दी पकता है। कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट वे में बात भी सही है। इसको यदि आप दबा देंगे तो प्रेशर जो बनेगा अंदर रह जाएगा, जो 150 हो रहा था वो 160 होना शुरू हो जाएगा, 170 होना शुरू हो जाएगा। टेम्परेचर बढ़ेगा, यहाँ वेपोराइजेशन का रेट बढ़ेगा, वेपोराइजेशन का रेट बढ़ेगा तो अंदर का प्रेशर लगातार बढ़ता चला जाएगा, आप ऊपर से बंद किए हुए हैं। तो वैसी स्थिति में देखो प्रेशर कुकर की बनावट को समझिए आप। प्रेशर कुकर अलग अलग कंपनी का, अलग अलग ब्रांड का, लोकल भी मिलता है, ब्रांड का भी मिलता है। तो जनरली लोग ब्रांडेड ही लेते हैं प्रेशर कुकर। क्या है कि देखो कहीं भी यदि गैस के साथ शुरू कर, कहीं भी कहीं भी आप किसी भी गैस को स्टोर कर रहे हैं, कोई भी गैस, कार्बन डाइऑक्साइड हो, ऑक्सीजन हो, नाइट्रोजन हो, वाटर वेपर हो, कुछ भी हो, यदि आप उसको स्टोर कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि वो एक खतरनाक चीज़ है, वो एक प्रकार का बम है और वहाँ पर आपको केयरफुल रहने की जरूरत। अब क्या हुआ, क्या होता है कि जैसे प्रेशर कुकर का जो बनावट होता है, मैं उस पर यदि बात करूं तो इसके मतलब बर्तन के स्ट्रेंथ के हिसाब से इस सीटी का वजन होता है। सीटी का उतना ही प्रॉपर वजन होता है जितना उस बर्तन का स्ट्रेंथ होता है। इसको आप नेचुरली छोड़ दीजिए, वो काफ़ी कैलकुलेशन के बाद वो चीज़ बनता है सीटी। मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी आदमी उठा प्रेशर कुकर बना दिया, और कोई भी उठा प्रेशर कुकर बना दिया तो जखने तक नहीं ब्लास्ट होना शुरू। देखते होंगे लोकल कुकर ज़्यादा ब्लास्ट होता है, सबके पीछे का यही रीजन।
तो इसमें क्या होता है कि इसका एक प्रॉपर वजन होता है। मान लीजिए सीटी का वजन 200 ग्राम है, जो नॉर्मल कोई ब्रांडेड कुकर है उसके सीटी का वजन 200 है, और आप क्या किए, वो पेन लेके, ए बेटा तनी देर दबल रहो, खाना जल्दी पकना है। अब मान लीजिए कि लड़की लोग कहीं इसको ऐसे करके दबा के देख रही है, वहाँ से उड़ेगा, मुंह उड़ेले भागेगा। क्या है कि प्रेशर कुकर जब भी ब्लास्ट होता है तो उसका ऊपरी सिरा ब्लास्ट होता है, ऊपरी सिरा उसका कमजोर होता है, ढक्कन वाला जो पार्ट होता है, बाद बाकी अगल बगल वाला पार्ट बहुत मजबूत होता है। तो कभी भी सबसे पहली बात को कि सीटी को दबाना नहीं है, इसलिए कहा है कि ये अपने क्षमता तक ले चुका था प्रेशर, उससे ज़्यादा हो रहा है तो उसको वो रिलीज कर रहा है। एक और इन लोग के दिमाग में रहता है, जो लोग खाना बनाते हैं सबके दिमाग में, कि दो दो सीटी मार दिया चावल पक जाएगा, तीन सीटी मार दिया तो दाल पक जाएगा। एक्चुअल में सीटी मार देना, दाल को पका देना, ये चावल को पका देना, ये सब नहीं होता है। सीटी मार दिया इसका मतलब चावल पक गया वो बात नहीं है। सीटी मार इसलिए दिया क्योंकि वो अपने क्षमता से ज़्यादा लोड कर चुका है वेपर को, तो उसको वो रिलीज कर रहा है। यदि वो रिलीज नहीं करेगा तो ब्लास्ट कर जाएगा ये, तो उसको दबाने का नहीं है। हालांकि इसके पीछे का भी एक बात है। अब दो सीटी में मान लो कि सब दिन दुए सीटी में चावल पका तो दुए सीटी में पका के निकल, इन लोगों को आदत हो जाता है। लेकिन सीटी मार देना खाना के पक जाने का देर तक कहीं से नहीं है, उसका एक साइंटिफिक रीजन। तो यहाँ पर केयरफुल रहना है कि कभी भी सीटी को दबाना नहीं है। और एक दूसरी बात सुनिए प्लीज़, जब थ्योरी से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल बात करें ना, जिसको आप जानते हैं खास करके, टेस्ट लिया, इंटरेस्ट लेके आपस में जो डिस्कशन करते हैं वो बाहर जाके, यहाँ हमको सुनिए ना और बेहतर डिस्कशन कर पाइएगा। दूसरा, कभी कभी क्या होता है कि सीटी खो गया, आप उपकरण में सीटी खो जाता है, मार्केट से गए एगो दूसरा ला के लगा दिए, दूसरा ला के लगा दिए तो ज़रूरी नहीं है कि वो सीटी ब्रांडेड हो, हो सकता है लोकल आप लगा दिए हो। उसमें दो बातें हो सकती है, या तो उसका वेट थोड़ा कम होगा और नहीं तो उसका वेट थोड़ा ज़्यादा होगा। कम है तो कोई दिक्कत नहीं, हालांकि तो भी दिक्कत है, उस सीटी को उड़ा के फेंक देगा। और यदि ज़्यादा है तब घनघोर दिक्कत। इसलिए कहा कि ज़्यादा है इसका मतलब इसका जो स्ट्रेंथ है उससे ज़्यादा लोड पड़ेगा इस पर, दस बीस दिन के बाद उसके उड़ने की संभावना रहती है। तीसरी बात, जब भी प्रेशर कुकर को जब आप खाना बनाने के लिए वो चढ़ाते हैं तो आप इस बात के लिए पूरी तरह से श्योर रहिए कि आपका सीटी प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। सीटी जिस चीज़ में लगा होता है उसका उसका जो होल है वो कम्प्लीटली क्लियर है या नहीं। क्या है कि कभी कभी चावल का दाना उसमें फंस जाता है तो उसमें ब्लास्ट होता है, चावल का दाना या दाल उल का दाना फंस गया तो वो ब्लास्ट होने की। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रख के खाना पकाएंगे तो वहाँ chemistry आपको काम देगा। चलिए उतारिए तो इसको।
हो गया लिखा हुआ? लाइनें खींचना। लिखेंगे नीचे एरो देके लिखेंगे boiling point of a liquid, पढ़ाने दीजिए ना, ये बाद में बना लीजिएगा, बना रहेगा अभी। लिखेंगे boiling point of a liquid, boiling point of a liquid are different, boiling point of a liquid are different are different in different atmospheric pressure, different atmospheric pressure और external pressure. Boiling point of a liquid are different in different atmospheric pressure और एक्सटर्नल प्रेशर। बताइए यहाँ से ये लिख सकते हैं boiling point of a liquid increases with increase in external pressure. देखिए boiling point of a liquid, boiling point of a liquid increases, boiling point of a liquid.
Increase in increase in external pressure, with increase in external pressure. ठीक है, देखो ये फैक्ट था वो तो खैर समाप्त हो गया, लेकिन इसी से रिलेटेड एक दो गो बात और है जो आप सुन लीजिए। अभी बोले भी थे थोड़ी देर पहले। वन ए टी एम, अच्छा ये बताइए कि हम लोग हमेशा अर्थ सरफेस से ऊपर नहीं रहेंगे, अर्थ सरफेस से नीचे भी नहीं रहेंगे, रहेंगे तो नॉर्मल अर्थ सरफेस पर ही। तो नॉर्मल अर्थ सरफेस पर जो boiling point होता है ना किसी भी लिक्विड का, उसको नॉर्मल boiling point कहा जाता है, ठीक है। और normal boiling point of water कितना होता है? हंड्रेड डिग्री सी। आगे अब जो न्यूमेरिकल आने वाला है उसमें आपको बार-बार वाटर के boiling point की ज़रूरत पड़ेगी, क्वेश्चन आपको कभी नहीं देगा। और थ्योरी में हम अभी ही लिख लेंगे कि normal boiling point of water is hundred degree C, और ये आपको हमेशा याद रखना है। क्वेश्चन दे ना दे, यदि क्वेश्चन में ज़रूरत पड़ेगी तो अपने मन से आप कितना डालेंगे? हंड्रेड डिग्री। एक्चुअल में boiling point of pure water का ज़रूरत पड़ता है, बार बार ज़रूरत पड़ेगा, हर क्वेश्चन में ज़रूरत पड़ेगा boiling point वाले में, एलिवेशन इन boiling point वाले में, तो वहाँ आपको खुद से करना पड़ेगा। क्वेश्चन देता नहीं इसका वैल्यू लिखेंगे नीचे तो देखिए। Boiling point of a liquid, boiling point of a liquid at 1 atm external pressure, boiling point of a liquid at 1 atm external pressure is called, is called normal boiling point, is called normal boiling point. Next arrow, normal boiling point of water is, normal boiling point of water is 100 degree Celsius. Normal boiling point of water is 100 degree Celsius. Kelvin में इसको कितना बोलेंगे? 373 ना रे, 100 में 273 जोड़ दीजिए, और 100 डिग्री सी और उसे, अरे उसी में 100 डिग्री सी के बगल में और 373 केल्विन, 373।
Next arrow, boiling point of liquid, boiling point of liquid is maximum temperature, boiling point of liquid is maximum temperature at which, at which, at which temperature of that liquid, at which temperature of that liquid can be measured, can be तो ये सब बात था पहला में। दूसरा लिखेंगे effect of vapour pressure, effect of vapour pressure. इधर देखिए, इसको आप तुरंत समझ जाइएगा, इसमें तो ज़्यादा भारी बात नहीं। एक बार फिर से हम इस एक्सिस पर लेते हैं टेम्परेचर को और इस एक्सिस पर लेते हैं वेपर प्रेशर। ये वन एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर को लिया। सुनिए, पहले सेटअप समझिए कि अब क्या हम कर रहे हैं। अब हम तीन डिफरेंट लिक्विड ले-, लेते हैं, लिक्विड वन, लिक्विड टू और लिक्विड थ्री। जैसे मान लीजिए कि आप सरसों का तेल ले लीजिए, पानी ले लीजिए, एक पेट्रोल ले लीजिए या बेंजीन ले लीजिए। पेट्रोल छोड़िए, गर्म करने वाला चीज़ है, पेट्रोल लेंगे तो आग पकड़ ले, बेंजीन ले लेते हैं। अच्छा ये बताइए, तीन डिफरेंट लिक्विड यदि हम लेंगे तो तीनों का वेपर प्रेशर डिफरेंट आएगा या सेम आएगा? डिफरेंट आएगा, क्योंकि अलग-अलग लिक्विड का जो वेपर प्रेशर होता है वह अलग-अलग होता है। तो हम तीनों लिक्विड में से एक लिक्विड को मान लो यहाँ दिखा देते हैं वेपर प्रेशर, दूसरा लिक्विड का वेपर प्रेशर यहाँ दिखा देते हैं, तीसरा लिक्विड का वेपर प्रेशर यहाँ, और हम लिख देते हैं यहाँ पर कि ये लिक्विड वन है, लिक्विड टू है, लिक्विड थ्री। जैसे मान लो इसको हमने लिक्विड वन कहा, इसको लिक्विड टू और इसको लिक्विड, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर सेम है, मतलब नॉर्मल अर्थ सरफेस पर, मतलब धरती, नॉर्मल अर्थ धरती पर हम लोग यहीं पर मान लीजिए तीन अलग-अलग लिक्विड लिए हैं, उसको गर्म अप करेंगे। बताइए गर्म करेंगे तो एक एटीएम को सबसे पहले कौन छुए?
लिक्विड वन या लिक्विड थ्री? बोलिए। लिक्विड थ्री। इसलिए देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक का वेपर प्रेशर किसका है? लिक्विड थ्री का। इसको मात्र इतना ही ना चाहिए वेपर प्रेशर, इसको यहाँ से यहाँ चाहिए और इसको यहाँ से यहाँ चाहिए। सबसे ज़्यादा किसको चाहिए? लिक्विड वन को। तो सबसे ज़्यादा वेपर प्रेशर उसको चाहिए तो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर भी तो उसको चाहिए। तो वैसी स्थिति में जब हम इसको गर्म करेंगे तो ये कुछ इस तरह से इसको टच करेगा, इसके बाद टच करेगा ये, और सबसे बाद में टच करेगा ये। इस बात को समझ रहे हैं आप? यहाँ से इस लाइन को यदि हम नीचे गिराएं, यहाँ से इसको नीचे गिराएं और यहाँ से इसको नीचे गिराएं, तो बताइए सबका ना boiling point पता चलने लगा कि किसका boiling point, लिक्विड थ्री का, ये टू का और ये वन का। हम मान लेते हैं इसको 80 डिग्री सेल्सियस, इसको मान लेते हैं 100 डिग्री सेल्सियस, इसको मान लेते हैं 120 डिग्री सेल्सियस। तो ये लिक्विड थ्री का है ना boiling point, लिक्विड थ्री का boiling point कम है और लिक्विड थ्री का वेपर प्रेशर ज़्यादा है। यहाँ से एक बात स्पष्ट हो रहा है कि जिसका वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा उसका boiling point कम होगा। वो तो कम होना ही है। आप ऐसे समझिए, आप मान लीजिए कि आपको सौ रुपया पूरा करना है सबको, एक टारगेट सौ रुपया का है, किसी के पास चालीस है, किसी के पास नब्बे है, कौन पहले टारगेट को पूरा, किसके पास नब्बे है। तो वेपर प्रेशर यहाँ जिसका सबसे अधिक रहेगा उसका boiling point सबसे कम होगा। अब पिछला और इसमें क्या उल्टा पुल्टा बात है, एक्सटर्नल प्रेशर अधिक तो boiling point अधिक, एक्सटर्नल प्रेशर कम तो boiling point कम। तो यहाँ सीधा संबंध हो गया ना, ज़्यादा तो ज़्यादा, कम तो कम। यहाँ देखिए उल्टा संबंध हो गया, वेपर प्रेशर अधिक boiling point कम। इसका मतलब है कि वेपर प्रेशर के बढ़ने से boiling point घटेगा। क्लियर है ये? डिफरेंट लिक्विड में वेपर प्रेशर के बढ़ने से boiling point घटता है। It means higher the vapour pressure, lower is the boiling point. Clear है ये? इस ग्राफ को खींच लीजिए तो भाई एक मिनट रुक जाइए। इस अब इस बात को और प्रैक्टिकली समझना चाहते हैं तो वो समझाते हैं। अच्छा ये बताइए, सरसों के तेल में और पानी में किसका वेपोराइजेशन ज़्यादा होता है? पानी का। इसका मतलब वेपर प्रेशर पानी का ज़्यादा होगा और सरसों के तेल का कम होगा। अब आप दोनों को गर्म कीजिए, बॉयल पहले कौन करेगा? पानी पहले बॉयल करेगा और सरसों का तेल बाद में। क्या है? क्या कि वेपर प्रेशर अलग अलग है तो boiling point भी अलग अलग होगा। अब वाटर के लिए तो आप जानते हैं कि वो हंड्रेड डिग्री सी पर बॉयल करेगा, तो ये तो तय है कि सरसों का तेल उससे ज़्यादा पर करेगा, 120, 130, 140 कुछ तो लेगा वो। अब इस चीज़ को आप प्रैक्टिकली फील कर सकते हैं। एक आदमी को ऐसे हाथ का ऐसे करके रख दो, एक बूंद खौलता हुआ पानी डाल दो हाथ पर और एक बूंद खौलता हुआ तेल डाल दो हाथ, देखो कब ज़्यादा छिलमिलाता है, कब छिलमिलाएगा ज़्यादा? काहे काहे?
उसका कारण है कि वो 140 डिग्री सी को झेल रहा है और ये 100 डिग्री सी को झेल रहा है। तो ये समझ में आया कि कैसे ये सब चीज़ इससे संबंधित है। करेंगे। खाना वगैरह बनाते वक्त एक आध बूंद या हल्का झटका भी पड़ जाए तेल का तो देखते होंगे कि वो काफ़ी परेशान कर देता है, जबकि खोलते हुए पानी में तनी मनी हाथों डाल के निकालो तो ठीक ही लगता है, कोनो बात नहीं। अच्छा, यहाँ पर हम ना कलर चेंज कर दिए हैं तो पूरा का पूरा कंप्लीट लाइन दिखा दिए। ऐसे ये व्हाइट लाइन को ना आप डॉटेड लाइन में दिखाइएगा यदि सेम। जो होना था सो हो गया ना, ये ऐसा बोल रहे थे दिखाने। ये है लिक्विड थ्री, ये है लिक्विड टू और ये क्या है, लिक्विड वन। हो गया। देखिए तो लिखेंगे different liquid has different liquid has different value of boiling point, different liquid has different value of boiling point due to different vapor pressure, due to different vapor pressure. Next arrow, boiling point of different liquid, boiling point of different liquid decreases, boiling point of different liquid decreases with increase in with increase in vapor pressure. तीसरा इफेक्ट हेडिंग डाल के छोड़िए तो भी, भी लगा दीजिएगा तो क्या हो, नहीं लिखे क्या? रिपीट कर दूं, हेडिंग डालेंगे effect of non volatile solute. Effect of, अच्छा ये बताइए आप इस तरह का कुछ बात पहले पढ़े हैं कहाँ पर? Effect of non volatile solute, ये बात आप तब पढ़े थे जब वेपर प्रेशर पर इफेक्ट पढ़ रहे थे। इस बार फिर यही बात पढ़ेंगे, लेकिन इस बार किसका इफेक्ट पढ़ने के लिए, boiling point पर क्या इफेक्ट पड़ता है इसका, उसको देखेंगे। यहीं से आप समझेंगे एलिवेशन इन boiling point को, और इसको हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में।